So hey everyone, welcome back to my channel. So as usual आपने बहुत सारी नॉवेल्स पढ़ी होंगी, जैसे कि चौसर की एज की, शेक्सपियर की, रोमांटिसिज्म की, या फिर कोई भी किसी भी एज की नॉवल पढ़ी होगी। फिर अभी कभी आपने literature और रिलीजन को कंपेयर करके कोई literature पढ़ा है, कोई बुक पढ़ी है, ऐसा बहुत कम होता है। लेकिन आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसीलिए क्योंकि आज की वीडियो में हम कवर करेंगे एक रिलीजियस वर्क, मतलब कि एक ऐसा literature जो रिलीजन को कनेक्ट करता है और डीयू में लगा भी हुआ है मास्टर्स में। नाम है रिलीजन एंड literature, जो पेपर का नाम है, एंड then इसमें जो बुक है जिसे आज हम कवर करेंगे उसका नाम है the Deity the Image of God, और इसे लिखा है Diana Eck ने। तो सबसे पहले बात तो ये डिटी क्या होता है, जैसे कि अगर आप literature के हैं, अगर आपने बीए भी literature में ही करी है, then of then आपको पता होगा कि डिटी का मतलब होता है गॉड। भगवान के लिए हम डिटी वर्ड का भी यूज़ करते हैं literature में। तो अब दूसरी चीज़ ये है कि इसमें हम किस चीज़ के बारे में बात करेंगे, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि इसमें हम रिलीजन को कंपेयर करेंगे, इसमें हम रिलीजन को और literature को एक साथ देखेंगे। तो हमें तो पता है हमारे इंडिया में कितने गॉड्स हैं, कितनी गॉडेसेस हैं, कितने ज़्यादा हमारे यहाँ पर जो भगवान है, भगवान की जो मूर्तियाँ हैं, छोटे छोटे मंदिर हैं, वो हज़ारों की संख्या में हैं। हमें हम खुद काउंट नहीं कर सकते कि हमारे एक छोटे से टाउन में, गाँव में, शहर में, किसी भी एक पर्टिकुलर स्पेस पे, प्लेस में कितने ज़्यादा गॉड्स की इमेजेस हैं। तो उसी चीज़ को यहाँ पर जो Diana Eck हैं उन्होंने बताया है। तो जो डियाना है ये एक स्कॉलर है और रिलीजियस स्टडी की, जो कि प्रोफेसर भी है, professor of comparative religion and Indian studies at Harvard University. Harvard University में है ये, और इन्होंने इंडियन के बारे में लिखा है, मतलब इंडियन और रिलीजन के बारे में लिखा है। तो जो ये वर्क है ये सबसे पहले स्टार्ट हो जाता है इस चीज़ से कि अगर आप इंडिया में जाते हो तो क्योंकि यहाँ पर आपको खुद को एज अ फॉरेनर रखना है, तभी आप इनके प्रोस्पेक्टिव को समझ पाओगे कि ये क्या बोल रहे हैं। क्योंकि एज अ इंडियन हमें पता है ये सब चीज़ें हमारे लिए बहुत कॉमन है, लेकिन जो वेस्टर्न के लोग हैं उनके लिए ये चीज़ें कॉमन नहीं हैं। तो ये बोलती है, स्टार्ट करती है, बोलती है कि जब अगर आप इंडिया में जाओगे तो इंडिया में जो हिंदू डिटीज़ हैं, मतलब कि हिंदू जो गॉडेज हैं या फिर गॉड हैं, भगवान हैं, वो बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ पे आपको हज़ारों की संख्या में श्राइन मिल जाएंगे, मतलब कि जो चबूतरे होते हैं भगवान के, टेम्पल्स मिल जाएंगे। और हर एक जो टेम्पल है उसमें कोई ना कोई अपना एक स्पेसिफिक गॉड है। ये इंडियंस के लिए बहुत कॉमन है कि हाँ, हर हर एक टेम्पल में, मंदिर में कोई ना कोई एक स्पेसिफिक होता है। जैसे कि राधा कृष्ण का है तो वहाँ पे सिर्फ राधा कृष्ण की एक मूर्ति होगी, उनका एक आइडल होगा। अगर वो शिव शिव मंदिर है तो वहाँ पे एक शिव मूर्ति होगी। इस तरीके के डिफरेंट डिफरेंट जितने भी टेम्पल हैं सबका एक स्पेसिफिक कोई ना कोई गॉड होता है। लेकिन वेस्टर्न्स के लिए ये बहुत ज़्यादा फैसिनेटिंग था, तो इसी चीज़ को दिखा रही है। कहती है कि यहाँ पर हर बहुत सारे टेम्पल है और हर टेम्पल में कोई ना कोई एक पर्टिकुलर गॉड या श्राइन या इमेज दिखती है।
हो सकता है कि वो गॉडेस की हो जिसके ऊपर सिल्वर कलर का मार्क लगा हो, या फिर वो सिर्फ एक पत्थर ही हो, जैसे कि हम शिव की पूजा करते हैं, उनका शिवलिंग जो होता है। तो बोलते हैं यहाँ पर एक छोटे से स्टोन की भी पूजा की जा सकती है। आप इन जो जो छोटे छोटे गॉड्स होते हैं या फिर जो इमेजेस होती हैं श्राइन या फिर जो इनके मूर्तियाँ होती हैं, आप इनको देख सकते हो टेम्पल्स में, होम में। यहाँ तक कि यहाँ पे जो लोग हैं वो ऑरेंज कलर के एलिफेंट को भी पूजा करते हैं, मतलब कि जैसे कि हम गणेश जी की पूजा करते हैं। एंड then वो बोलती है कि यहाँ पे ऑस्पिशियस लक्ष्मी की भी पूजा होती है। आप इन सभी गॉड्स को टैक्सी के आगे, बसेस के आगे, स्टॉल्स में, शॉप्स में, हर जगह देख सकते हो। ये उनके लिए कॉमन बात नहीं है, लेकिन हमारे लिए कॉमन सी चीज़ है, क्योंकि हमने देखा है किसी भी शॉप पे अगर आप जाते हो तो वहाँ पे आप देखोगे एक छोटा सा मंदिर ज़रूर मिलेगा आपको, या फिर घर में मिलेगा। एंड इवन किसी किसी की दीवारों पर भी पेंट हो रखा होता है। आगे जो डियाना है वो बोलती हैं कि यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही चीज़ है, कभी कभी इन भगवानों को बाहर भी निकाला जाता है। कब? जैसे कि कोई फेस्टिवल होता है, जैसे कि यहाँ पर हम रामनवमी मनाते हैं तो झांकी निकलती है, दुर्गा जी की कभी कभी निकलती है। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे हम यहाँ पे निकलता है। इंडिया में कल्चर है, लेकिन बाहर वालों को ये समझना इंपॉर्टेंट है, उन्हें समझ में भी नहीं आएगा मेनली। तो आगे बोलती हैं कि अगर किसी ने भी यहाँ पर विजिट किया है या फिर इस इंडिया के बारे में कुछ भी देखा है, जैसे कि फ़िल्म के थ्रू, तो वो उन्हें पता है कि ये क्या है, ये इंडिया का कल्चर है। आगे वो स्टार्ट करती है, बोलती है कि यहाँ पे जो मिथिक जो है इमेजिनेशन है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब हमारे जो मिथ है उनके अकॉर्डिंग जो चीज़ें चल रही हैं उसके बारे में बता रही हैं। वो बोलती है यहाँ पे जो इमेजेस हैं और जो मिथ है, इंडियन इमेजिनेशन है, उसके बारे में जानने के लिए यहाँ की जो वोकेबलरी है उसको जानना ज़रूरी होता है उन लोगों के लिए जो बाहर के लोग हैं। मतलब वो अपनी बात कर रही हैं, वेस्टर्न की बात कर रही हैं। देन वो बोलती है हिंदुइज्म पढ़ने के लिए अगर जैसे कोई हिंदुइज्म पढ़ रहा है तो उसके लिए माइथोलॉजी को जानना और जो आइकॉनोग्राफी है उसको जानना समझना इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है। उसके बाद ही वो इंडियन का जो हिंदुइज्म है वो समझ पाएंगे। अब इसकी स्टार्टिंग कैसे होती है, वो बोलती है जैसे कि जो गणेश जी हैं वो सबसे पहले स्टार्ट हो जाते हैं। अगर कोई भी ऑस्पिशियस वर्क हो रहा है, ऑस्पिशियस वर्क हो रहा है, तो सबसे पहले ब्लेसिंग के लिए गणेश जी की पूजा की जाती है। जैसे कि हमें पता है कि कुछ भी इंपॉर्टेंट होता है, गृह प्रवेश और तभी भी गणेश जी की पूजा हो रही है। एंड then बोलती है कि आगे जितने भी अलग अलग गॉड्स हैं उनको जानना भी ज़रूरी है। जैसे कि आइकोनोग्राफिक जो वोकेबलरी है उसके लिए, जैसे कि हम मंकी के लिए हनुमान जी को यूज़ करते हैं, एक वर्ड यूज़ करते हैं। जैसे माउस अगर हम देखते हैं, हाथी देख रहे हैं तो हम उसके लिए गणेश जी का वर्ड यूज़ करते हैं। तो ये सब चीज़ें हमारे लिए कॉमन है लेकिन उनके लिए कॉमन नहीं है। और अगर वो इंडिया के बारे में पढ़ना चाहते हैं, हिंदुइज्म पढ़ना चाहते हैं, तो उन्हें ये सब चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, जाननी पड़ेंगी। आगे वो कहती हैं जब फर्स्ट यूरोपियन ट्रेडर और जो ट्रैवलर इंडिया में आए थे, वो जब उन्होंने यहाँ पर आके बहुत ज़्यादा वेरियस डिटीज़ की इमेजेस देखी, मल्टीपल इमेजेस देखी, तो बहुत ज़्यादा फैसिनेशन में आ गए। और जो उनका एक सेंस था, जैसे कि हम बोलते हैं कि जो डिसगस्ट की फीलिंग होती है मेनली, रेपुग्नेंसी जिसे हम बोल सकते हैं कि एक नीरस और घृणा टाइप की जो एक सेंस होती है, फीलिंग होती है वो। तो एक तरफ तो वो सोच रहे थे कि यहाँ पे इतने ज़्यादा गॉड्स हैं और दूसरी तरफ उस चीज़ के लिए कहीं ना कहीं अपनी जो उनका डिस्टेस्ट होता है उसको शो कर रहे थे।
आगे एक बंदे का नाम दे रखा है जिसका नाम है राल्फ फिच। ये एक मर्चेंट था जो कि फिफ्टीन हंड्रेड्स के अराउंड में नॉर्थ इंडिया में आया था, मतलब यहाँ पे ट्रैवल करता हुआ मर्चेंट जा रहा था। उसने इसके बारे में लिखा है, इंडियन डिटीज़ के बारे में लिखा है जो कि उसने बनारस में देखी थी। उसने बोला कि यहाँ के जो आइडल्स हैं वो ब्लैक कलर के हैं और इविल उनका जो फेस है वो ब्लैक है, इवन आइज़ है, उनके जो माउथ है वो मॉन्स्ट्रस है, कानों में उन्होंने ज्वेलरी पहन रखी है, उनके जो टीथ और जो आइज़ है वो गोल्ड या फिर सिल्वर या फिर ग्लास के हैं। ये उनका डिस्क्रिप्शन था कि इंडिया में गॉड्स कैसे होते हैं। तो आप देख सकते हो टोटली एक तरीके से बकवास लिखा हुआ था उसने, क्योंकि अब सबका अपना कंसेप्ट होता है, सबका अपना कल्चर होता है। ठीक है, तुम्हारा अपना कल्चर है, लेकिन इंडियन का अपना कल्चर है, हिंदूज़ का अपना कल्चर है। अब यहाँ के गॉड्स हमें पता है, हम यहाँ के गॉड्स को कैसे देखते हैं, वो हमेशा हमें सजे हुए देखते हैं, उनकी उनका अच्छे से ड्रेसअप कर रखा होता है, उनके ऊपर मुकुट लगा रखा होता है, क्राउन होता है या फिर ज्वेलरी पहना रखी होती है अच्छे से। अब लेकिन बात ये हो रही कि जो फिच था वो यहाँ आया, उसने सब चीज़ें बकवास में लिखी, लेकिन वो समझ नहीं पाया था इन सब चीज़ों को। क्यों? क्योंकि उसे ये चीज़ें पता ही नहीं थी कि उसको समझने के लिए, इंटरप्रेट करने के लिए उसे कुछ चीज़ें चाहिए होंगी, लेकिन उसे नहीं पता। ऐसे दूसरे एग्जाम्पल दे रखा मार्क ट्वेन का। जो मार्क ट्वेन है वो भी एक ट्रैवलर थे, वो भी ट्रैवल करते हुए लास्ट डिकेड्स में नाइनटीन नाइनटीन सेंचुरी में इंडिया में आए थे, मतलब यहाँ से ट्रैवल करते हुए गए तो उन्होंने देखा यहाँ पर यहाँ के जो गॉड्स हैं वो एरे में होते हैं, मतलब जैसे यहाँ के जो गॉड्स होते हैं सजे हुए होते हैं अच्छे से। तो उन्होंने जो आइडल्स होती हैं, मूर्तियाँ होती हैं बनारस में, उनको ऐसे सजी हुई देखी। और उसके बाद इन्होंने उनसे उनके बारे में लिखा है, आइडल्स के बारे में क्या लिखा है, the town is a vast museum of idols, की जो बनारस है वो एक म्यूज़ियम है आइडल्स का, मतलब मूर्तियों का एक म्यूज़ियम समझ लो। और सारी की सारी कैसी हैं, कच्ची हैं, मिस शेप है, उनकी शेप अच्छी नहीं है, अगली है, ऐसा इन्होंने लिखा है कोट्स में ये सारी चीज़ें। अब बताओ, अब इसको पढ़ने के बाद आपको कैसा लग रहा है कि ऑब्वियसली अगर आप इंडियन नहीं हैं, आप हिंदू नहीं हैं, तो आप इंडियन डिटीज़ के बारे में क्या ही लिखेंगे जब आपको कुछ पता नहीं है उसके बारे में, then how can you write about that. जैसे कि हम अगर बात करें, हम फॉरेन के बारे में क्या ही लिखेंगे, चीज़ें जो हमने पढ़ी हैं बस वही लिख सकते हैं, क्योंकि एग्जैक्टली हम उनकी चीज़ें नहीं लिख सकते, क्योंकि हमने सिर्फ बुक्स में पढ़ा है कैसा होता है कैसा नहीं होता है, उनका कल्चर सिर्फ उन्हीं को पता है। ऐसे ही दिखा रखा है कि जो वेस्टर्नर्स थे वो कभी भी हिंदुइज्म को समझ ही नहीं पाए। आगे जो वर्क है वो आगे बढ़ते उसमें बता रखा है कि इन सब चीज़ों को समझने के लिए आइकन को समझना ज़रूरी है और इमेजेस को समझना ज़रूरी है, इंडियन के हिसाब से जो इंडिया में चल रही है उसको समझना ज़रूरी है। और आगे के जो वर्क है इसमें इन्होंने बता रखा है कि जैसे हर एक वर्क होता है तो उसमें अलग अलग चीज़ें होती हैं, जैसे कुरान है या फिर हमारे हिंदू में है या फिर जो इनका वेस्टर्न में ये चीज़ें उसको फॉलो करते हैं। तो आगे ये क्या बोल रही हैं कि।
जो इंडिया है यहाँ पर डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है और ये चीज़ समझ नहीं पाती हैं कि इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी होने के बाद ये यूनिटी कैसे है। मतलब वो कहती है कि इंडिया में कोई यूनिटी नहीं है, लेकिन वो ये नहीं समझ पा रही है कि जो इंडिया की डाइवर्सिटी है वो उनको तोड़ने का काम नहीं करती है, बल्कि यूनिफाई करने का काम करती है। जैसे कि हमारे यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ है, कल्चर है, लैंग्वेज है, रिलीजन भी डिफरेंट डिफरेंट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसके बाद भी एज अ होल हम एक हैं, एक यूनिटी है हमारे अंदर। तो ये चीज़ें फॉरेनर नहीं समझ सकते। आगे के वर्क में उन्होंने आइडोल्ट्री के बारे में बताया है। जैसे कि हम जो इंडियंस हैं, हिंदुइज़्म की अगर मैं बात करूँ तो हिंदुइज़्म में क्या है, हम एक पर्टिकुलर चीज़ को गॉडेस समझ के, गॉड समझ के उसकी पूजा करते हैं, किसी भी थिंग को। तो जैसे कि हम बोलते हैं एक पत्थर हमने उठा लिया, हम बोलते हैं कि ये शिवलिंग है, हम इसकी पूजा करेंगे। तो ये क्या है, ये एक आइडोल्ट्री है कि आइडल की पूजा कर रहे हो आप, मूर्ति की पूजा कर रहे हो, लेकिन कोई भी बंदा ऐसा नहीं मिलेगा आपको जो ये बोले कि हाँ मैं मूर्ति पूजा करता हूँ, मैं आइडोल्ट्री को फॉलो कर रहा हूँ। ये फिर क्या चीज़ है, ये फिर ये वेस्टर्न्स की फिलोसफी है, थ्योरीज है, टर्म्स है, जो इंडियंस पे लागू कर दी जाती हैं। तो इन्होंने बोला कि जो आइडोल्ट्री है, वर्शिपिंग है किसी भी थिंग की एज अ गॉड, वो बहुत ज़्यादा डिस्पाइज की जाती है वेस्टर्न कल्चर में, जो कि अंग्रेज़ों का जो कल्चर है, गोरों का जो कल्चर है, उसमें इस चीज़ को पसंद नहीं किया जाता है। उनके लिए क्या होता है, उनके लिए ये है कि जो इंडियंस है वो एक स्टिक के आगे, स्टोन के आगे भी झुक जाते हैं और इससे क्या होता है, ये किसी भी चीज़ को फॉलो कर सकते हैं। मतलब गॉड है या नहीं है, इनसे फ़र्क नहीं पड़ता, तुम किसी भी चीज़ को फॉलो करते हो। अब इस चीज़ को यहाँ पे प्रूफ करने के लिए उन्होंने क्या बताया है, इन्होंने एक एग्जाम्पल बताया है और इस एग्जाम्पल में दे रखा है उन्होंने वी आर जो आनंद मूर्ति थे वो एक किस्सा सुनाते हैं, अपना एक एनेक्डोट जिसे बोलते हैं, किस्सा सुनाते हैं अपना कि अपने एक फ्रेंड को सुना रहे होते हैं कि जब वो अपना वर्क कर रहे होते हैं, मतलब जब वो रिसर्च कर रहे थे मे बी, तो वो अब वो जो फॉक आर्ट पे काम कर रहे थे तो वो रूरल नॉर्थ इंडिया में थे। तो उस टाइम पे उन्होंने एक हट देखी, एक झोपड़ी देखी, एंड then उसके अंदर, उस झोपड़ी के अंदर ही सॉ स्टोन और उस उस स्टोन के ऊपर कुमकुम लगा हुआ था। And then he asked the villagers can he move the stone out, कि वो बाहर से ला सके, and then he can click the pictures, क्योंकि वो उस उसी चीज़ के ऊपर अपना वर्क कर रहे थे। तो जो विलेजर्स थे वो एग्री हो गई। इन्होंने जब फ़ोटोज़ खींच ली उसके बाद ही थॉट कि उस पत्थर को बाहर लाने की वजह से मे बी इन्होंने उस पत्थर को पॉल्यूट कर दिया है, क्योंकि वो एक वो पत्थर एक सेक्रेड चीज़ था, लेकिन उसके ऊपर जो विलेजर्स है वो बोलते हैं कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, हम दूसरा पत्थर रख देंगे, उसकी कोई टेंशन नहीं है। और उसके बाद वो एक नया पत्थर रखेंगे, उसके ऊपर कुमकुम लगा देंगे, एंड then obviously वो जो पत्थर है वो सेक्रेड हो गया फिर से, अब वो उसकी पूजा कर सकते हैं। तो इस चीज़ को जो डायना है वो बोल रही है कि यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है कि सिर्फ एक पत्थर है लोग उसी की पूजा करते हैं या फिर एक स्टिक है उसकी पूजा करते हैं। यहाँ पे जो लोग हैं वो आइडोल्ट्री को फॉलो करते हैं, किसी भी पत्थर की पूजा कर सकते हैं, लेकिन मुद्दा क्या है, मुद्दा ये है कि वो जो पत्थर है वो हमारे लिए पत्थर नहीं है, वो हमारे लिए एक फेथ का मतलब हो जाता है कि कोई भी पीस है जिस पर भी जो इंडियंस है, हम जो है एक कुमकुम लगा देंगे तो वो जो चीज़ है वो गॉड को रेफ़र करेगी, उनको सिंबलाइज करेगी। यहाँ पर मैटर पत्थर या फिर किसी स्टिक का नहीं है, यहाँ पर मैटर है हमारे फेथ का, ना कि पत्थर का। हमारा भरोसा कितना है, हमारा बिलीफ कितना है गॉड में, उस चीज़ पे डिपेंड करता है। आगे के वर्क में वो दो तीन टर्म्स को लाती हैं, वो बोलती हैं जो पैलिस पॉलिस्थेटिक होता है, जैसे कि इंडिया जो है वो पॉलिस्थेटिक है। पॉलिस्थेटिक मतलब जो एक से ज़्यादा गॉड को प्रे करते हैं, वर्शिप करते हैं। तो यहाँ पर वो बोलती हैं कि इंडिया जो है, जो हिंदूज़ हैं, हिंदू इमेजिनेशन है, उसमें यही होता है, लेकिन हिंदूज़ को जो वेस्टर्न है वो समझ नहीं पाते, क्योंकि वेस्टर्न्स में क्या है, वहाँ पर सिर्फ एक का प्रचलन है, एक का जो उनका ट्रेडिशन है वही है, मतलब मिथ ऑफ मोनोथिज्म। जो वेस्टर्न्स है वो मोनोथिज्म को फॉलो करते हैं, मतलब कि one god, worshipping of one god. जैसे वो बोलते हैं कि जो उनके वेज एंड नॉलेज के वो भी एक है, गॉड एक है, बुक एक है, मतलब कि बाइबल है, सन एक है, मतलब कि जीसस है, चर्च एक है, यहाँ तक कि जो प्रॉफिट है वो एक है और उनका जो नेशन है वो एक है। ये सारा वेस्टर्न का आइडिया है मोनो मोनोथिज्म का, कि सब कुछ एक है, इसीलिए हम वननेस है, यूनाइट है। लेकिन इंडिया में क्या है, ऐसा नहीं है। इंडिया में पॉलिस्थेटिक है कि एक से ज़्यादा लोगों की हम पूजा करते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक गॉड की पूजा कर रहे हैं हम। हो सकता है कोई बंदा ऐसा है जो शिव की पूजा करता है, या फिर कोई बंदा ऐसा है जो फिर विष्णु की कर रहा है, क्या पता कोई राम जी की कर रहा है। तो डिफरेंट डिफरेंट लोग हैं और हर एक बंदे का अपना अपना चॉइस हो सकता है कि वो किस चीज़ की पूजा कर रहे हैं। हिंदुइज़्म में वैष्णव भी है, शिव भी है, अलग अलग है, यहाँ पर डाइवर्सिटी भी है। तो इस चीज़ पे डिफरेंट डिफरेंट यहाँ के लोग हैं, कल्चर को फॉलो करते हैं, अपने हिसाब से रहते हैं, उनकी लैंग्वेज भी कॉमन नहीं है, लेकिन फिर भी ये क्या है, ये एक है। अब इसी चीज़ को प्रूफ करने के लिए वो आगे क्या यूज़ करी, वो यहाँ पे वैदिक चीज़ों को यूज़ कर रही है, जैसे कि ऋग्वेद है या फिर हमारी जितने भी रिलीजियस वर्क है उनको यूज़ करी। तो वो बोलती हैं कि है कि इंद्र जी को बोला गया है कि हाँ, he is the supreme one, he is the main god, he is the almighty. And then next अगर हम हाइम की बात करें तो नेक्स्ट हाइम में सारी जो पूजा है, सारी जो चीज़ें हैं वो विष्णु को बोल दिया कि हाँ विष्णु जो है वो सुप्रीम गॉड है, सुप्रीम लॉ है, उन्होंने वर्ल्ड को बता बनाया है। तो ये चीज़ें क्या प्रूफ कर रही हैं कि ये हर एक पेज पर हर एक गॉड की इक्वल ही प्रेस किया गया है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक गॉड है वही है, यहाँ पर सारे गॉड हैं और हर एक गॉड की जो इम्पोर्टेंस है वो अपनी अपनी है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा गॉड है यहाँ पर इंडिया में तो इसकी वजह से किसी एक गॉड की जो वैल्यू है वो कम हो जाती है, ऐसा नहीं है। बल्कि यहाँ पर हर गॉड की अपनी अपनी वैल्यू है, हर बंदा अपने अपने हिसाब से सबको प्रे करता है। और ऐसा नहीं है कि एक बंदा अगर विष्णु जी को जी को प्रे कर रहा है तो वो किसी और गॉड की प्रेयर नहीं करेगा, ऐसा भी नहीं है।
तो जो मैक्स मूलर हैं, ये एक वेस्टर्न, ये एक ग्रेट वेस्टर्नर थे जिन्होंने इंडिया को समझा है और इन्होंने फर्स्ट थे जिन्होंने वेदा को, वेद को जो है हमारा वेद है, वेदास है, उनको इंटरप्रेट किया है। इन्होंने बोला कि जो वेस्टर्न टर्म है, जैसे कि पॉलीथीज़म है कि यहाँ से एक से ज़्यादा गॉड की प्रे करना, वर्शिप करना, या फिर मोनोथीज़म मतलब एक गॉड को प्रे करना, ये जो टर्म्स है वो इंडिया पे फिट नहीं बैठती हैं। तो इन्होंने इंडिया के लिए एक नई टर्म को निकाला है जिसका नाम है कैथनोथिज्म। इसका मतलब होता है worshipping of a one god at a one time, कि आप एक टाइम पर एक ही भगवान की पूजा कर रहे हैं। और ऐसा है कि इस तरीके से सारे गॉड की पूजा की जाती है। हर एक गॉड जो है वो क्रिएटर है, सोर्स है, सुप्रीम है, अलमाइटी है। अब डिपेंड ये करता है कि आप किस गॉड के सामने खड़े हैं। जैसे कि आपने नोटिस भी किया होगा, आप खुद को ले लीजिए, आप अगर राधा कृष्ण के मंदिर में चले गए तो ऑब्वियसली आप वहाँ पर जाकर राधा कृष्ण की ही पूजा करेंगे और उस टाइम पे आप सोचेंगे कि हाँ यही ऑलमाइटी है, यही सबसे ऊपर है, सुप्रीम पावर है। लेकिन उसी के अगले दिन अगर आप विष्णु के मंदिर में चले गए या फिर किसी और मंदिर में चले गए तो जिस मंदिर में आप गए हैं आप उसी मंदिर की पूजा करेंगे, उसी गॉड की पूजा करेंगे। तो ऐसा नहीं है कि आपके फेथ अलग-अलग हो जाते हैं, बल्कि लॉजिक यहाँ पर यह है कि हम एक टाइम पे एक गॉड की पूजा करते हैं, जो हमारे सामने होता है हम उसी की पूजा करते हैं। तो ये मल्टीप्लिसिटी को शो करता है और सारे गॉड्स की अपनी अपनी सिग्निफिकेंस है। हम सेलिब्रेट करते हैं वन डेटी को, एक ही चीज़ पर जो भी सामने होता है। अब आगे बोला गया है कि ऐसा नहीं है कि इतनी सारी चीज़ें होने के बाद जो गॉड है वो एक नहीं है, यूनिटी तो हमारे अंदर है। अब यहाँ पर इन्होंने एक एग्जाम्पल को शो किया गया है कि एक आदमी था, वो जंगल में जा रहा होता है तो उस टाइम पे वहाँ पर उसे सेंट मिल जाते हैं, मतलब कि जो साधु होते हैं वो मिल जाते हैं। तो वो पूछता है उनसे कि how many gods are there, मतलब इंडिया में कितने गॉड्स हैं। तो वो बोलते हैं three thousand three hundred and six. Then he repeat the question, but yeah but how many question, how many gods are there? वो बोलता है thirty three. And then he was also asking the same question, yeah but how many gods are there? और ऐसे करते करते वो बोलते हैं सिक्स हैं, थ्री हैं, टू हैं, वरना हाफ है। एंड then वो बोलते हैं सिर्फ एक गॉड है। वो बोलते हैं कि गॉड एक ही है, उनके डिफरेंट डिफरेंट नेम है, डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स हैं। अब भगवान तो एक ही है, जैसे कि हम बोल सकते हैं कृष्ण जी हैं और जो राम हैं, ये सब एक ही, एक ही फॉर्म है उनकी, बस नाम अलग है, रूप अलग है, गॉड एक ही है। तो इसी चीज़ को यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कि जैसे कि क्ले होती है, क्ले से आप अर्थ जो बिस ब्रिक्स होते हैं वो भी बना सकते हैं, अर्थन वेसल्स भी बना सकते हैं, मटके भी बना सकते हैं, डिशेस भी बना सकते हैं, लेकिन उन सब चीज़ों को पिघला दिया जाए तो क्या बनेगी, सिर्फ वो क्ले बनेगी, मट्टी बनेगी। तो लॉजिक क्या हुआ कि चीज़ें अलग-अलग हो सकती हैं, शेप अलग-अलग हो सकती है, उनके नाम अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन जो उसकी फॉर्म है वो एक ही है। क्ले जो है, मट्टी जो है वो एक ही है, गॉड है वो एक ही है, फॉर्म और नेम अलग-अलग है।
तो उसी चीज़ को यहाँ पे इन्होंने प्रूफ किया है डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज़ को देने के बाद। और यहाँ पर ये जो उनका वर्क है मेनली ख़त्म हो जाता है, जहाँ पर वो शो कर रही हैं कि इंडिया में कितने ज़्यादा अलग अलग रिलीजन है, चीज़ें हैं और जो डिटी की जो इमेज है वो बहुत ज़्यादा है। आई रियली होप कि ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी इंपॉर्टेंट होगी या फिर हेल्पफुल होगी, बिकॉज जब आप इसे पढ़ने बैठते हैं तो मुझे पता है कि कितनी प्रॉब्लम होती है, बिकॉज इसकी कोई भी समरी आपको गूगल पे मिलेगी ही नहीं, आपको सीधे टेक्स्ट बुक पढ़ना पड़ता है। क्योंकि जब हमने पढ़ा था तो ऑब्वियसली तब भी, भी कुछ भी नहीं था, और एक टेक्स्ट बुक को पढ़ना बहुत ज़्यादा बकवास काम होता है, क्योंकि आपको बहुत टाइम उसमें इन्वेस्ट करना पड़ता है, उसका कंक्लूजन छोटा सा निकलता है, तो हम सोचते हैं कहीं पे हमें उसे समरी मिल जाए, लेकिन उसकी समरी मिलती नहीं है, तब हमारा दिमाग ख़राब होने लग जाता है कि एटलीस्ट अगर आप सर्च कर रहे हैं तो आपको ये वीडियो मिल जाए। और I will see you in a next video. Next video में भी मैं कोई ऐसा ही वर्क कवर करूँगी, जैसे कि द प्रॉब्लम ऑफ पेन, वो भी एक रिलीजियस वर्क है, मतलब उसमें गॉड ने हमें सफरिंग क्यों दी है उसके बारे में बता रखा है। All right, so I will see you in the next video. Till then take care, bye bye.